अस्सलाम वालेकुम देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं मटर की चाट। जब हम बोर हो रहे होते हैं और हमारा कुछ अच्छा चटपटा खाने का दिल चाहता है तो हम मटर चाट बनाकर खा सकते हैं। देखिए, अब हम इसे बनाना शुरू करेंगे। जिसके लिए मैंने आधा किलो मटर ले ली है, इन्हें अच्छी तरह छील कर और धोकर रख लिया है। इसमें पानी ऐड कर दिया है क्योंकि अब हम इसको हल्का सा नमक डालकर उबालेंगे। बोर हो रहे होते हैं और हमारा कुछ चटपटा खाने का दिल चाहता है तो ये हमारा बहुत आसानी से बनकर तैयार हो जाती है और बच्चे भी खुश हो जाते हैं। और ये खाने में बहुत मज़ेदार होती है और बहुत झटपट बनकर तैयार हो जाती है। अब हम इसको उबलने के लिए रख देते हैं हाई फ्लेम पे नमक डाल के। इसको एक भाप लगा लेंगे। ये हमारी मटर उबल कर तैयार हो चुकी है। हमने इसे पाँच मिनट उबाला है और हम देखें ये गल चुकी है अच्छी तरह से। हमने इसको कुकर का इस्तेमाल नहीं करा है क्योंकि तलने, मटर कच्ची होती है ये तो, तो तलने में ही गल जाती है, इसलिए हमने इसको बस पाँच मिनट उबाल दिया है। अब हम इसको फ्राई करेंगे। ये हमने मटर को फ्राई करने के लिए मसाले ले लिए हैं। एक चौथाई ज़ीरा लेंगे, एक चौथाई लाल मिर्च लेंगे, थोड़ा सा हमने नमक ले लिया स्वाद अनुसार, और एक चौथाई हमने ले ली है फ्रूट चाट और एक चौथाई ले ली है खटाई। अब हम इसको फ्राई करना शुरू करते हैं। इसमें और कोई मसाला नहीं डालना है क्योंकि नहीं डलता है और बहुत अच्छे फ्राई होकर तैयार होती है। तला, तली हुई मटर की चाट बहुत मज़ेदार लगती है। हम आपको बनाकर दिखाते हैं। देखिए, इसमें तेल बहुत कम डलता है, चाहिए दो तीन चम्मच बस। इससे ही हमारी मटर गलकर तलकर बहुत अच्छी तैयार हो जाएगी। इसमें हम ज़्यादा तेल नहीं डालते हैं क्योंकि हम ये इसे चाट की तरह बनाना, बना रहे हैं। देखिए, ये हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा ज़ीरा डाल देंगे। ये हमारा ज़ीरा हो चुका है। अब हम इसमें जल्दी से मटर डाल देंगे क्योंकि ज़ीरा तेल में जल जाता है। इसको थोड़ा सा तल लेंगे पहले तेल में, क्योंकि अगर हम इसको ऐसे ही छोड़ देते तो ज़ीरा हमारा काला हो जाता। ये देखिए, अब हम इसके अंदर अपने मसाले डाल देंगे जो हमने लिया है। लाल मिर्च, नमक, खटाई, फ्रूट चाट, और इसको अच्छी तरह मिला लेंगे। देखिए, हम इसका मटर का अच्छी तरह से पानी सुखाएँगे तो बहुत मज़ेदार बन जाएगी करारी करारी। अब हम इसको पानी सुखा रहे हैं मटर का। इसमें जो हमने उबालने में छान लिया था, फिर भी थोड़ा बहुत पानी रह जाता है। पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए और मटर के दाने तल जाने चाहिए।
देखिए, हमारी मटर का पानी बिल्कुल खुशक हो चुका है। हमने जो मसाले डाल रहे थे वो देखो आपको मटर के ऊपर चिपके हुए नज़र आ रहे हैं। ये बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे आपको सर्व करके दिखाएँगे। देखिए, हमारी मटर की चाट बिल्कुल तैयार है तलकर। ये बिल्कुल सादी होती है, इसमें टमाटर, हरी मिर्ची, प्याज की ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल ऐसे ही मसालेदार बनती है। ये खाने में बहुत मज़ेदार है। मैंने इसमें एक नींबू निचोड़ के डाल दिया है, आप भी डाल लीजिएगा अपने स्वाद अनुसार और हमारी बनाइएगा ज़रूर। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो आप हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।